हाय गाइस तो अभी लंच का टाइम हो गया है और दिव्यांश के पापा गए थे मार्केट तो वो बेसन वाली मिर्ची लेके आ गए हैं और पाव साथ में। तो हम लोगों का फेवरेट है और गोवा का फ़ेमस है तो हम लोग बहुत मन से ही खाते हैं। तो चलिए लंच की थाली मैं रेडी कर लेती हूँ। तो आज मैं लंच में बनाई हूँ प्लेन राइस और साथ में मैंने प्लेन दाल बनाया है मिक्स करके चना और अरहर का, क्योंकि सिर्फ़ अरहर का उतना मीठा नहीं लगता है, हम लोग को यही पसंद है तो इसलिए मैं यही दाल मिक्स करके दोनों बनाती हूँ। और कभी कभी मैं ऐसे दो तीन दाल और मिक्स करके साथ में मसाले वाले बनाती हूँ, बहुत ही टेस्टी रहता है। और साथ में मैं बनाई हूँ आलू की सूखी सब्ज़ी और मैं ये चटनी दो तीन दिन पहले ही बना ली थी तो ये नारियल के गुड़ की चटनी है, जिस टमाटर, नारियल के गुड़ की चटनी बहुत ही टेस्टी बनी है और इसकी भी रेसिपी भी मैंने शेयर की है। आप चेकआउट कर लेना, मैं लिंक दे दूँगी। साथ में मैं सैलेड में ले रही हूँ टमाटर और प्याज और दो बेसन वाली मिर्ची, बहुत ही टेस्टी मिर्ची रहती है। मैं वीडियो ज़रूर बनाऊँगी इसके ऊपर एक, कि मिर्ची का ये मिर्ची कैसे बनाते हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं लंच करने के लिए। लंच करने के बाद देखती हूँ कि क्या करना है। अभी मुझे वीडियो भी शूट करना है। तो अभी लंच हो गया तो मैं सब क्लीन वगैरह कर ली, बर्तन वगैरह सब साफ़ कर लिया। अभी मैं इसको रख के उसके बाद आगे का काम देखूँगी। तो ये सब काम तो डेली का ही है, ये सब चलता ही रहता है। तो अभी सारे बर्तन मैं रख रही हूँ।
Hello everyone, welcome back to my channel Divyansh mom and dad. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे ही होंगे। तो हम लोगों का लंच वगैरह हो गया है। तो अभी मैं जा रही हूँ मार्केट, मुझे कुछ सामान लाना है और उधर से मैं दिव्यांश को स्कूल से लेके आऊँगी। तो चलिए फिर चलते हैं।
तो सब सामान उन लेके आ गई मैं। तो अभी मैं उसको सब रखूँगी, उसके बाद मैं डिनर की तैयारी करूँगी। तो आज डिनर में दिव्यांश के पापा लाए हैं फ़िश तो उसको पहले वो क्लीन करके साफ़ करके मुझे देंगे, उसके बाद मैं बनाऊँगी। तो देखिए ये है वो मछली और अभी वही क्लीन करेंगे, उसके बाद ही मैं बनाऊँगी। तो देखिए ऐसे मछली साफ़ करते हैं। तो तो मैं साफ़ नहीं कर पाती हूँ, इसलिए वही साफ़ करते हैं। तो अभी मछली अच्छे से साफ़ हो गई है, उसको अच्छे से धो के मुझे दे दी है। तो ये जो प्लेट में मैं मछली रख रही हूँ, उसको मैं फ्रिज में रख दूँगी और यही जो इतना मैंने मछली निकाल दी है, इसी को मैं फ्राई करूँगी। तो चलिए देखते हैं कि कैसे फ्राई करती हूँ मैं। तो पहले मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा मैं हल्दी पाउडर ज़्यादा यूज़ करती हूँ। मैं पहले भी आपको वीडियो में बताई हूँ कि मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर ज़्यादा यूज़ करती हूँ और मैंने थोड़ा सा डाल दिया इसमें लाल मिर्च पाउडर और साथ में मैं इसमें डालूँगी विनेगर और थोड़ा सा गरम मसाला और मैंने नमक भी ऐड कर दिया है टेस्ट के अनुसार। अगर आप चाहें तो ज़्यादा कम नमक यूज़ कर सकते हैं। और ये मैं बहुत सिंपल तरीके से बनाती हूँ क्योंकि हमारे यहाँ पे डेली मछली बनता ही रहता है, तो मैं ज़्यादा मसाले वगैरह नहीं यूज़ करती हूँ। तो अभी मैं डाली हूँ विनेगर और इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। और मिक्स करने के बाद इसको 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही, नहीं तो कभी जल्दी हो जाता है तो आधे घंटे के लिए मैं ऐसे ही छोड़ देती हूँ। तो इसमें मसाले वगैरह अच्छे से सब हो जाते हैं। तो देखिए मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है और अब मैं इसको ढक के आधे घंटे के लिए रख दूँगी। तो ये देखिए अभी ये सेट होने के लिए मैंने रख दिया है। तो अभी आधा घंटा हो गया है, तो अभी मैं इसको निकाल दे रही हूँ। तो देखिए अच्छी तरह से ये सेट हो गया है। अब मैं फ्राई करूँगी। तो फ्राई के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ सूजी और मैंने यहाँ पे फ्राई पैन अभी चढ़ा दिया है गैस पे। अभी थोड़ा सा ये पैन गर्म होगा तो उसमें मैं तेल ऐड कर रही हूँ। मैं सरसों का तेल ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ। तो अभी तेल गर्म होगा तो उस पर मैं मछली इसमें डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने फैला दिया है तेल को और तेल अभी अच्छे से गर्म हो रहा है, तब तक मैं यहाँ पे अपना तैयारी कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मछली को मैंने अच्छे से इसको डिप कर दिया, इसमें अच्छे से मैंने लपेट दिया है सूजी में और अभी ऐसे लपेट के साइड में रख रही हूँ क्योंकि फिर इकट्ठे ही मैं उसमें डाल दूँगी, नहीं तो फिर ऐसे उठा उठा के डालने से बहुत ज़्यादा सूजी इधर उधर गिरता ही रहता है। तो अभी देखिए मैंने ऐसे यहाँ पे चार कर लिया है, तीन कर लिया है एक्चुअली, चौथा कर रही हूँ। तो मैंने इसको अच्छे से लपेट दिया है। तो इसे जो मछली रहती है बहुत ही कुरकुरी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। तो तेल गरम हो गया तो मैं इसमें अच्छे से एक एक करके सब रख दे रही हूँ और इसको मैं ढक के ढक के इसको मैं ऐसे दस से पंद्रह मिनट तक सरका के ऐसे ही इधर से उधर फ्राई पैन को करके सब साइड से मैं इसको पकाऊँगी। तो मैंने गैस को मीडियम आंच पे कर दिया है। अगर बहुत ज़्यादा कम आंच पे करेंगे तो बहुत ये सूखी जैसी मछली हो जाती है, इसलिए मैं मीडियम आंच पे करती हूँ, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मैं अभी इसको ढक के छोड़ रही हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे फ्राई पैन को थोड़ा सा सरका दिया है। तो ऐसे सरका सरका के मैं सब पूरा मछली ऐसे ही करती हूँ। अभी एक साइड से मछली पक चुकी है तो मैं अभी इसको पलट रही हूँ। तो ये देखिए ऐसे है, बहुत ही सॉफ्ट हाथ से करना पड़ता है, नहीं तो ये टूटने लगती है। और एक एक करके अभी देखिए मैं सब पलट रही हूँ। अब इसको पलटने के बाद फिर से मैं वैसे ही पकाऊंगी इधर से उधर फ्राई पैन को सरका के, ताकि आँच जो है वो पूरे फिश को, मछली को लग सके। तो अभी फिर से मैं इसको ढकूंगी। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, कितना टेस्टी है, बहुत ही टेस्टी बना है। तो अभी मैं फिर से इसको ढकूंगी और ढक के इसको कुछ देर के लिए छोड़ दूँगी। तो एक दोनों साइड से मछली पक गई है। अभी मैं आपको पलट के दिखाऊंगी।
तो अभी देखिए दोनों साइड से मछली पक गई है और मैं इसमें एक ही बार तेल ऐड करती हूँ, ज़्यादा तेल मैं नहीं डालती हूँ क्योंकि डेली मछली खाना रहता है तो अगर ज़्यादा तेल अच्छा भी नहीं है और ये डिनर है एक्चुअली तो ज़्यादा तेल भी अच्छा नहीं है तो इसलिए मैं थोड़ा सा ही तेल में बनाती हूँ। तो अभी मेरी मछली हो गई है, अब मैं इसको थाली में निकाल रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए जल्दी। तो अभी हम लोग जा रहे हैं लंच सॉरी डिनर करने के लिए तो मैं डिनर रेडी कर दी हूँ। तो आज डिनर में है प्लेन राइस और चना और अरहर की मिक्स दाल और साथ में दो fish fry ले लिया है मैंने, टमाटर, प्याज और हरी, एक हरी मिर्च और साथ में आधा नींबू और अचार मैंने लिया है नींबू का ही अचार लिया है जो कि बहुत ही टेस्टी है और घर का बना हुआ है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं डिनर करने के लिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो thank you for watching this video.